हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का tecnicalmasti चैनल पर। यहां हम करते हैं मोबाइल फोन्स की अनबॉक्सिंग प्लस कंपैरिजन, जिससे आपको एक नया मोबाइल परचेज करने में कोई दिक्कत ना आए। अगर आपको बड़ी डिस्प्ले और दमदार बैटरी वाले मोबाइल पसंद है तो ये वीडियो आपके काम की है, क्योंकि आज मैं लेके आया हूं दमदार बैटरी और बड़ी डिस्प्ले वाले दो स्मार्टफोन, जिसमें पहला स्मार्टफोन हमारे पास है Tecno Spark Power two और दूसरा स्मार्टफोन infinix hot ten. दोनों मोबाइल की अनबॉक्सिंग करेंगे एक साथ, नजर डालेंगे बेसिक फीचर्स, लुक, डिजाइन्स और कैमरा पर। बात करेंगे दोनों मोबाइल के प्राइस की और देखेंगे कौन सा मोबाइल आपके लिए सबसे बेस्ट है। तो बने रहिए मेरे साथ वीडियो में। चैनल पे आए हो पहली बार और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, नीचे आपको सब्सक्राइब का बटन दिखेगा, उसको दबा दीजिए। बगल में बेल आइकन है, उसको भी दबा दीजिए। वीडियो को कर दीजिए लाइक। ऐसी वीडियो मैं आपके लिए यहाँ पर लाता रहता हूं। तो बिना समय गवाए जल्दी से करते हैं दोनों मोबाइल की अनबॉक्सिंग को स्टार्ट। ये है दोनों स्मार्टफोन जो आते हैं कुछ ऐसी पैकिंग के साथ। दोनों मोबाइल का डिजाइन आपको बॉक्स में देखने को मिल जाता है। टेक्नो में मिलती है आपको ड्रॉप नॉच डिस्प्ले और इन्फिनिक्स में मिलती है पंच होल डिस्प्ले। दोनों मोबाइल के बैक साइड में थोड़े बहुत हेडलाइन फीचर्स दिए गए हैं, जिन्हें मैं वीडियो में आगे बताता रहूंगा। जल्दी से कर लेते हैं दोनों मोबाइल के बॉक्स को ओपन। शुरुआत करते हैं Tecno Spark Power two से। तो सबसे ऊपर हमें मिलता है स्मार्टफोन, फिलहाल के लिए इसे रख लेते हैं साइड में। और अंदर ओपन करने पर यहां हमें दिए गए हैं कुछ डॉक्यूमेंट्स। ये देखिए यहाँ पर quick start guide, user manual, warranty card और साथ में हमें मिल जाता है एक फ्लेक्सिबल मोबाइल कवर फोन की सेफ्टी के लिए। कवर क्वालिटी आपको काफी अच्छी मिल जाती है और कवर पर आपको डिजाइनिंग भी काफी अच्छी देखने को मिल जाती है। साथ ही टेक्नो की ब्रांडिंग भी यहाँ पर की गई है। इसके बाद हमें मिलती है एक normal micro U S B cable. Cable की लेंथ और क्वालिटी आपको ठीक ठाक मिल जाती है। वहीं सिम इजेक्टर पिन है और इसके साथ हमें मिलता है अट्ठारह वॉट का फास्ट चार्जर, जिसकी आउटपुट रेटिंग देखें तो इसमें हमें मिलती है five volt three ampere, nine volt two ampere और twelve volt one point five ampere की आउटपुट रेटिंग। तो अच्छी बात यह है कि आपको इसमें मिल जाता है अट्ठारह वॉट का फास्ट चार्जर, जो कि सिक्स थाउजेंड एम एच की बैटरी को काफी फास्ट चार्ज करेगा। और आप नजर डालते हैं infinix hot ten पर, तो सबसे ऊपर हमें स्मार्टफोन, फिलहाल इसे रख लेते हैं साइड में और अंदर यहां पर ओपन करें तो इसमें भी हमें normal micro U S B cable मिलती है। इसके बाद चार्जर अडेप्टर दिया गया है और ये है टेन what का normal charger, five volt two ampere की आपको इसमें आउटपुट रेटिंग मिलती है। तो यानी कि इसमें आपको फास्ट चार्जर नहीं दिया गया है, टेक्नो में आपको फास्ट चार्जर मिल जाता है। इसके बाद इसमें भी आपको quick start guide, user manual, SIM ejector pin और इसमें भी हमें मिल जाता है एक फ्लेक्सिबल ट्रांसपेरेंट सिलिकॉन का मोबाइल कवर फोन की सेफ्टी के लिए। कवर की क्वालिटी काफी अच्छी आपको मिल जाती है और साथ में स्क्रैच गार्ड भी मिल जाता है। और ये है दोनों स्मार्टफोन जिनका फ्रंट साइड का लुक कुछ ऐसा हमें देखने को मिलता है। यहाँ पर Tecno Spark Power two थोड़ा सा साइज में बड़ा है, आपको एक स्क्रैच गार्ड पहले से लगा हुआ मिल जाता है। infinix hot ten में आपको बॉक्स के अंदर स्क्रैच गार्ड दिया गया है, यानी कि लगा हुआ स्क्रैच गार्ड आपको नहीं मिलता है, अलग से आपको लगाना पड़ता है।
दोनों मोबाइल की पावर को हमने ऑन कर लिया है, तो यहाँ पर एक बार हम दोनों मोबाइल की ब्राइटनेस को फुल कर देते हैं। तो इन्फिनिक्स में ऑलरेडी फुल है, ऑटो से इसे हटा देते हैं। तो बिल्कुल सेम डिस्प्ले क्वालिटी आपको दोनों स्मार्टफोन में देखने को मिलती है। स्क्रीन ब्राइटनेस भी आपको दोनों स्मार्टफोन में बिल्कुल सेम देखने को मिलती है। वहीं आइकन कुछ इस टाइप के दिए गए हैं दोनों स्मार्टफोन में। यूजर इंटरफेस देखें, स्क्रॉल अप करने पर दोनों स्मार्टफोन में आपको सारी की सारी ऐप्स देखने को मिल जाती है और यहाँ इंटरफेस बिल्कुल सेम आपको दोनों स्मार्टफोन में देखने को मिलता है। दोनों ही मोबाइल में आपको ज़्यादा फालतू की प्री इंस्टॉल ऐप नहीं दी गई है, सारी की सारी यूजफुल ऐप आपको मिलती है। कुछ ऐप होंगी तो आप उन्हें अनइंस्टॉल भी कर सकते हैं। और यह है दोनों स्मार्टफोन के बैक साइड का लुक। दोनों ही मोबाइल में आपको प्लास्टिक पॉलीकार्बोनेट बॉडी मिलती है, साथ ही कर्वी बैक पैनल दिया गया है और दोनों मोबाइल के बैक साइड में आपको काफी ग्लोसी फिनिश देखने को मिल जाती है, साथ ही काफी अच्छी डिजाइनिंग भी बैक साइड में देखने को मिल जाती है। लेकिन आप अगर इन्हें विदाउट कवर यूज करोगे तो काफी जल्दी स्क्रैचेस आ सकते हैं, इसलिए जब भी यूज करें तो कवर जरूर चढ़ा लीजिए। और दोनों स्मार्टफोन में आपको क्वाड कैमरा सेटअप दिया गया है। सबसे पहले हम Tecno Spark Power two Air के कैमरा पे नजर डालें तो इसमें हमें मिलता है सोलह मेगापिक्सल का हमारा main primary camera, पाँच मेगापिक्सल का ultra wide angle camera, दो मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा और एक एक्स्ट्रा कैमरा आपको इसमें ए आई लेंस दिया गया है। साथ ही आपको इसमें quad L E D flash light भी मिल जाती है। फिंगरप्रिंट सेंसर आपको दोनों ही स्मार्टफोन के बैक साइड में दिया गया है। वहीं फ्रंट में आपको ड्रॉप नॉच के अंदर टेक्नो में मिलता है सोलह मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा। और आप नजर डालते हैं infinix hot ten के कैमरा सेटअप पर, तो इसमें भी आपको क्वाड कैमरा सेटअप दिया गया है, जिसमें आपको सोलह मेगापिक्सल का main primary camera, दो मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर, दो मेगापिक्सल का मैक्रो सेंसर कैमरा और यहां पर आपको चौथा camera low light sensor camera दिया गया है। इसमें भी आपको quad L E D flash light मिल जाती है। वहीं फ्रंट में आपको इसमें पंच होल डिस्प्ले के अंदर मिलता है आठ मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा। दोनों स्मार्टफोन के राइट साइड में आपको मिलती है पावर ऑन की और वॉल्यूम रॉकर्स एक साथ। ऊपर की साइड कुछ नहीं, लेफ्ट साइड में सिम ट्रे, जहां आप दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड सभी एक साथ लगा सकते हैं। नीचे की साइड देखें तो यहां पर आपको मिलता है primary mic, three point five M M का ऑडियो जैक, चार्जिंग जैक और मीडिया स्पीकर। और आप नजर डालते हैं दोनों स्मार्टफोन की सेटिंग पर, तो एक साथ हम दोनों मोबाइल की सेटिंग को ओपन करेंगे तो दोनों मोबाइल का सेटिंग का इंटरफेस कुछ ऐसा हमें देखने को मिलता है। सबसे ऊपर दोनों ही स्मार्टफोन में आपको मिलता है my phone का ऑप्शन, इसे हम ओपन कर लेते हैं। तो टेक्नो में आपको हाई ओ एस मिलता है जिसका वर्जन है सिक्स पॉइंट वन पॉइंट ज़ीरो और infinix hot ten में आपको मिलता है एक्स ओ एस जिसका version seven point zero point zero आपको दिया गया है। बाकी यहां पर आपको सारी डिटेल्स मिल जाती है।
दोनों ही हमारे पास हैं फोर जी बी वेरिएंट, तो दोनों में आपको four G B RAM, sixty four G B का इंटरनल स्टोरेज दिया गया है और दोनों मोबाइल में आप to fifty six G B तक एक्सपेंडेबल मेमोरी को बढ़ा सकते हैं, यानी कि दो सौ छप्पन जी बी तक का मेमोरी कार्ड आप दोनों स्मार्टफोन में लगा सकते हैं। वहीं यहाँ पर कैमरा डिटेल्स दी गई है, यहाँ पर फ्रंट सोलह मेगापिक्सल और आठ मेगापिक्सल और दोनों स्मार्टफोन में आपको सोलह मेगापिक्सल का रियर कैमरा दिया गया है। और अब बात करें प्रोसेसर की, तो Tecno Spark Power two में आपको मिलता है टू गीगाहर्ट्ज का ऑक्टा कोर प्रोसेसर। चिपसेट की बात करें तो इसमें आपको MediaTek Helio P twenty two का चिपसेट दिया गया है। और बात करें Infinix Hot ten की, तो इसमें भी आपको टू गीगाहर्ट्ज का ऑक्टा कोर प्रोसेसर दिया गया है। वहीं चिपसेट की बात करें तो इसमें आपको MediaTek Helio G seventy का चिपसेट मिलता है, यानी कि प्रोसेसर के मामले में Infinix Hot ten काफी आगे निकल जाता है Tecno Spark Power two से। बाकी बैटरी की बात करें तो सिक्स थाउजेंड एम एच की दमदार बैटरी आपको Tecno Spark Power two में मिलती है और five thousand two hundred M H की बैटरी आपको Infinix Hot ten में मिलती है। बात करें दोनों मोबाइल के डिस्प्ले साइज की, तो यहां पर Tecno Spark Power two में आपको सेवन इंच की एच डी प्लस डिस्प्ले मिलती है और Infinix Hot ten में आपको six point seven eight inch की एच डी प्लस डिस्प्ले दी गई है। दोनों ही मोबाइल में आपको I P S L C D का पैनल दिया गया है। स्क्रीन रेजुलेशन दोनों मोबाइल में seven twenty into sixteen forty pixel का मिलता है और पिक्सल डेंसिटी दोनों मोबाइल में to fifty six P P I की दी गई है। चलिए बात कर लेते हैं दोनों मोबाइल के हाइट की, तो Tecno Spark Power two Air की हाइट है एक सौ चौहत्तर पॉइंट नौ मिलीमीटर और Infinix Hot ten की हाइट है एक सौ इकहत्तर पॉइंट एक मिलीमीटर। थिकनेस की बात करें तो नौ पॉइंट दो एम एम की थिकनेस के साथ Tecno Spark Power two आता है और Hot ten में आपको मिलती है आठ पॉइंट आठ आठ एम एम की थिकनेस, यानी थिकनेस के मामले में आपको ज्यादा बेस्ट मोबाइल आपको Infinix Hot ten मिलता है। और अब बात करें दोनों मोबाइल के वेट की, तो Tecno Spark Power two Air का वेट है दो सौ बीस ग्राम और Infinix Hot ten का वेट है दो सौ चार ग्राम। और अब एक छोटी सी नजर दोनों मोबाइल के रियर कैमरा पे डालें तो यहाँ पर हमने दोनों मोबाइल के कैमरा को नॉर्मल मोड में कर दिया है ऑन, तो कैमरा क्वालिटी आपको दोनों ही स्मार्टफोन से बिल्कुल सेम देखने को मिलती है। Tecno Spark Power two Air से हम जूम करें तो एट एक्स तक आप इससे जूम कर सकते हैं, वहीं Infinix Hot ten से जूम करें तो इससे भी आप एट एक्स तक जूम कर सकते हैं। तो दोनों मोबाइल में आपको जूम क्वालिटी भी काफी अच्छी देखने को मिल जाती है। बाकी दोनों ही मोबाइल में आपको बुके इफेक्ट का ऑप्शन भी दिया गया है। वहीं फ्रंट कैमरा पे नजर डालें तो दोनों मोबाइल का फ्रंट सेल्फी कैमरा हमने ऑन कर दिया है, तो यहाँ पर आपको सोलह मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है टेक्नो में, आठ मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है Infinix Hot ten में। तो यहाँ पर हम Infinix Hot ten में देखें तो एक ब्लू कलर का राउंड सर्कल यहाँ पर काफी कमाल का लगता है। ये है दोनों स्मार्टफोन के फ्रंट सेल्फी कैमरा से ली गई सेल्फी। बुके मोड में हमने ये सेल्फी ली है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑब्जेक्ट बिल्कुल क्लियर और बैकग्राउंड आपको ब्लर देखने को मिलता है। और ये है नॉर्मल मोड में ली गई पिक्चर। तो यहाँ पर आपको कलर का थोड़ा डिफरेंट देखने को मिलता है। infinix hot ten में आपको थोड़ा व्हाइट स्क्रीन देखने को मिलती है, जबकि यहाँ पर आपको कलरफुल इमेज देखने को मिलती है Tecno Spark Power two Air में। और अब बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन के प्राइस की। तो Tecno Spark Power two Air आपको मिलता है टेन थाउजेंड रुपीज में, वहीं पर आपको infinix hot ten इस दिवाली सेल पे मिल रहा है मात्र नौ हजार रुपए में। Tecno Spark Power two mobile बढ़िया है, सात इंच की डिस्प्ले के साथ आता है, एच डी प्लस डिस्प्ले दी गई है, सिक्स थाउजेंड एम एच की बैटरी आपको इसमें मिलती है, लेकिन प्रोसेसर आपको इसमें इतना अच्छा नहीं मिलता है। MediaTek Helio P twenty two का आपको इसमें चिपसेट दिया गया है जो कि इतना खास नहीं है, जबकि infinix hot ten में आपको मिल जाता है MediaTek Helio G seventy का चिपसेट, यानी कि आप इसमें हैवी गेम भी इजीली प्ले कर सकते हैं, काफी स्मूथली आप इसमें गेम खेल सकते हैं और हैवी ऐप भी आप इसमें यूज कर सकते हैं। बाकी इसमें भी आपको six point seven eight inch की H D plus I P S L C D मिल जाती है और five thousand two hundred M H की बैटरी मिल जाती है। मात्र नौ हजार रुपए का ये मोबाइल है। तो यहाँ पर मुझे infinix hot ten सही मोबाइल लगा। टेक्नो भी कमाल का मोबाइल है, लेकिन दस हजार रुपये खर्च करने पर आपको ये मोबाइल मिलता है, जबकि दस हजार रुपये की रेंज में आपको कई अदर ऑप्शन भी मिल जाते हैं जिनमें इससे भी बेस्ट प्रोसेसर आपको मिल जाता है। बाकी अपनी अपनी पसंद होती है। आप कमेंट बॉक्स में बताइए दोनों मोबाइल में से आपको कौन सा मोबाइल पसंद आया, कौन सा मोबाइल आप परचेज करना चाहोगे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में अगली अनबॉक्सिंग के साथ। तब तक के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कर दें।